अब्छीए यहां पर ने किया आफॉआ फ़ादर वाज बीजी ओझी है टROंफिया माइस मतलब क्या हो जाएगा ने मेरे हो जाएगा फार मतलब पिताजी मेरे पिताजी वाज मतलब क्या हो जाएगा था होता होका अरे पिताजी ना पोलेंगे बटो ब estás裡 तुम कि सोरी तर बेटो अभको नम है तुम में आग बोड़ी हो जा आने दो देवाग फेले लेकां को अण्यार श्क्यार में आप और में और पर में इस तुल आप रहा है सुनिए माइफादा मतलब मेरे पिताजी हो जाएगा पिताजी है तो वाज क्या देंगे थे बीजी मतला ब्यास क्या हुआ जगा मेरे पिताजी ब्यास तो थे यह नहीं हो जाएगा यह और फादर वाज वारी नौत यहीं है देहिए यह मतलब क्या हो जाएगा तुम्हारे यह आपके भी हो जाएगा चलिए आपके दें क्या देंगे फादर मतलब पिताजी वर्यास मतलब थे पिताजी अथे न बोलेंगे बिए अधिल्यक नाटीव सारे सिस्टर है यहां पर सुनिए तो योर तो आप की नोजगा यहां पर का कि सिस्टर ना गिया आपकी सिस्टर मतलब क्या जगा बहां तो बहां ना गया तो आज का क्या देंगे थी लड़की ना गया चालिए वेरी मतलब बहुत ऑफन नाटंट मतलब तो क्या हो जायाएगा आपकी बहान बहुत नट काटी ठाज आपकी बहान हां तुम्हारी भी दे सकते हैं यूर का की ऑसा की है ऑगी या सुनिये तो अपना किताब परो किताब लिए तुम किताब टो आ व सबस्क पह प्यदाम मतलब और नहीं ऊचाए नहीं तो ऊच्रीश कहले नहीं गारे सबसे कjadi तो मैंको कर थे कि अस्ञेखम। आओगा तो नहीं तो हाँ यहां से आप हिंदि जैओ तो मेरे दोस्त नहीं नहीं ही Ten Word करते हो पादे वाज मतलब अरे थीना होगा इन मतलब यह न बेगु सराएं बेगु सराएं क्या हो जाएगा तुमारे दोस्त की माँ बेगु सराएं में थी समझ यह इस तरह सिंद्ध करेंगे अब आपर दो इता लगा दो अब चलिए दाट आट और माइफ्रेंड वाज वेरी एक्टी वहीं है देखिये दा मतलब कुछ होगा ना का हिंदी कुछ ने होता है समझा चाट मतलब क्या होगा बिल्ली आप मतलब माइफ्रेंड मेरे दोस्त की बिल्ली वाज मतलब व्यारी मतलब एक्टिव मतलब पुर्टी ली क्या हो जाएगा मेरे दोस्त की बिल्ली बहुत फुर्टी ली एनोगा अब नाट काट नाए एक्टिव मतलब फुर्टी ली नोटी आएग अब आप लेग लेजी ए तलिया पर लिग लेजये इसकासस जाले ध्यानम देंदे यह यहां पर दो चार कोई शनव लास्ट फुर्ट अन्ये दा मतलब कुछ में नोगा निक्याद आप मतलब बिल्ली अधना आप तक हैं मंखहुन को था है वागतर मतला मेरे बताएन जब लिखारण सबस्टेया टूैरा मेरे दोस्ताल सबस्का मेरे दोस्तारा नियुद्ल सा थै कुछ तर्म से प्सटा ने तो मेरेhalt कैली। मतला मतला मेरे दोस्त का कुटा बहुत बापादार आरे मेरे कुटा का दोस्त तरकुता का दोस्त है अने उल्टा करेका ने मेरे दोस्त का यहां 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 गया फिर मारें जापर की चलिए ये वैर वेरी ओनेस्ट टैसने से प्रश्ष चोंगे है क्या कर रही थी बनाई बने में नहीं कि तो अधरी है तुम शुनिए देवर वेरी ओनेस्ट दे मतलब क्या हो जाए वे लोग वेर मतलाव थे वेरी मतलाव ओनेस्ट मतलाव बट मतलाव यह मतलाव तुम लोग आर मतलाव है और तुम लोग रहता है तो हो ना लगाते हैं तुम जिए आया तो हो लगाएंगे नोट मतलाव प्रॉच तो मतलाव समझाया क्या हो जाएगा वह लोग बहुत इमांधार थे लेकिन तुम लोग इमांधार नहीं थे ओ तुम कि दमेंदाव से बनाटाव रहे अगर बाद फुस हो गया अच्छो यह पर ज्यान दो वे लोग बहुत इमंदार थे यह समझ माता है चले जान देजिए क्या होगा वे लोग बहुत इमंदार थे यहां पर लिखेंगे न्रे लेकिन तुम लोग तुम लेकिन तुम लोग हो तुम ले जमंदार नहीं हो हुआ दा स्टुडेंस आप माय स्कूल यह नहीं है ते कि दा मतलब कुछ नहीं होगा स्टुडेंट्स मतलब क्या हो जाएगा आप मतलब का की के बिजार्थी जादान हो गया रहे यहां पर ऐसल लगा हुआ है मेरे स्कूल मेरे स्कूल के बिजार्थी वैर मतलब नोट मतलब मतलब महनती क्या हो जाएगा मेरे स्कूल के बिजार्थी महनती नहीं थे ठीक है समझे आगे दा कैड़ साप माइटीचर आर वेरी अक्टिव इन ए सुनिए जाप समतलब क्या हो जाएगा विल्लिया थे आप मतलब की भूल जाती है लड़की के लिए की नहीं आता है चलिए आप माय मतलब मेरे टीचर मतलब क्या होगा मेरे सिक्षा की बिल्लिया नोग्या आर मतलब बैरी मतलब एक्टिव मतलब फूर तेली सुना क्या मेरे सिक्षा की बिल्लिया बहुत फूर्तीली है यह नोगा आएगा यह यह आप कि काल्या क्या आरा के नहीं एक क्ये नहीं उ हो औस הוא झाघ है हुआ है